Hello everyone, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। करंट अफेयर्स की ये क्लास है जो कि पिछले छः महीने में जो भी चीज़ें घटित हुई है भारत और इंटरनेशनल में, वो सारी घटनाओं का जो है संकलन इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए होगा ना तो नीचे कमेंट करके आप लोग जरूर पार्ट टू लिखिएगा। इसमें हम लोग टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस को लेंगे, इसके बाद फिफ्टी फिफ्टी ऐसे सो ऑन हम लोग वीडियो बनाएंगे। तो नीचे कमेंट करके अगर आप पार्ट टू लिखते हो, आपको अगर ये पसंद आता है तो हम लोग इस पर बात करेंगे और आगे जो भी बन पड़ता है वो देखेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, in which city is the G twenty foreign minister meeting being held. आपको बताना है उस जगह का नाम जहां पे फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हुई थी। मुंबई में हुई थी, कोलकाता में, दिल्ली में या फिर गोवा में। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है इंडिया की राजधानी, इंडिया की कैपिटल जो कि कहाँ है, न्यू दिल्ली में। वहाँ पे अलग-अलग जो जी ट्वेंटी के फॉरेन मिनिस्टर हैं, हर देश के अलग-अलग फॉरेन मिनिस्टर का बैठक हुई और वहाँ पे एजेंडा सेट हुआ। यहाँ से आप देख पाओगे, वेट मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो अलग-अलग कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर आए और उन्होंने जो है एजेंडा सेट किया कि हम लोग इस मीटिंग में डिस्कस क्या करेंगे, बातें क्या होगी, उसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एप्पल ने हाल में ही जो है अपना पहला स्टोर लॉन्च किया है इंडिया के कौन से शहर में। यहाँ से आप फोटो देख पाओगे, इंडिया में लॉन्च हो चुकी है पहला एप्पल का स्टोर। आपको बताना है उस सिटी का नाम। तो देखिए चेन्नई, न्यू दिल्ली, कोलकाता या मुंबई में। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा मुंबई में। जी हाँ, महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई, और मुंबई में ये आपको स्टोर दिख जाएगा। यहाँ से मैं कुछ और फोटो आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए एप्पल के सीईओ कौन है, टिम कुक। ये भी याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है। और एप्पल बहुत फेमस कंपनी है, तो ऐसे में सीईओ का नाम तो जानना बनता है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। एज पर आईएमएफ, देखिए आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, आपको नीचे कमेंट करके बताना है आईएमएफ का मुख्यालय, जो इसकी मुख्यालय है वो कहाँ है, हेड ऑफ हेडक्वार्टर कहाँ है, वो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। हेडक्वार्टर के जो चीफ हैं इन्होंने कहा है कि वो कौन सी कंट्री है जो कंट्रीब्यूट करेगी 15%, यानी कि पूरा ऑल ओवर ग्लोबल जो ग्रोथ है ना उसमें 15% सिर्फ अकेले ये कंट्री कंट्रीब्यूट करने वाली है। उस कंट्री का नाम अगर आप चाइना सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत हो, ब्राज़ील सोच रहे हो तो भी गलत है, जापान भी गलत है। इसका करेक्ट आंसर है इंडिया। जी हाँ, इन्होंने कहा कि इंडिया के पास इतनी अभी जो साइनिंग, यहाँ पे मैं आपको एग्जैक्ट जो है आपको समझा देता हूँ, ब्राइट स्पॉट है यहाँ पे, और इंडिया जो है कंट्रीब्यूट करेगा 15%। आपको पता होना चाहिए बहुत सारे यूरोपियन कंट्री में एज ऑफ now वहाँ पे रिसेशन का समय चल रहा है, लेकिन इंडिया अभी बहुत अच्छे से ग्रोथ कर पा रहा है। फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Which country targeted Iran's oil and petrochemical sales with a new record of a sanction. देखिए आपको पता ही है कि दुनिया में एक ही कंट्री है जो चौधरी बनने की बहुत चौड़ में रहता है। एक्चुअली टू बी प्रिसाइज दो कंट्रियां हैं, एक है चाइना, दूसरा है अमेरिका। अमेरिका की दादागिरी शुरू से रही है। अमेरिका जिसे पसंद नहीं करता है बहुत सारे सैंक्शन हिट कर देता है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इंडिया पर भी इन्होंने सैंक्शन जो है लगाए थे, और कब लगाया था? जब हम लोगों ने परमाणु बम का परीक्षण कर लिया था। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? USA, United State of America, जिन्होंने जो है ईरान के ऑयल और पेट्रोकेमिकल पे सैंक्शन लगा दिया कि कोई भी कंट्री इन प्रोडक्ट को खरीद नहीं सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपको बताना है India has signed N M O U, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है इंडिया ने साइन करी है, उस कंट्री का नाम आपको बताना है। अब किस टॉपिक पे इंडिया ने साइन करी है? तो देखिए सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन और इनोवेशन पार्टनरशिप पे। तो मैंने कहा ना अभी जो है ना इंडिया और अमेरिका बहुत एक दूसरे के साथ जो है इंगेज हो रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ें जो है इन दोनों कंट्री के बीच में हो रही है। हम लोग जो है डिफेंस के मामले में भी आगे बढ़ रहे हैं, बहुत सारे टेक्निकल जो टेक्निकल टेक्नोलॉजी शेयरिंग है बना कुछ डिफेंस मैकेनिज्म को बनाने की, तो वो भी जो है अमेरिका शेयर कर रहा है इंडिया के साथ। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? USA, United State of America जो है अभी इंडिया के साथ दोस्ती बढ़ा रहा है। इसका रीज़न क्या है ना, आपको पता ही होगा कि चाइना जो है ना बहुत आगे बढ़ रहा है और बहुत जल्द तो नहीं बट पाँच दस सालों में ये यूएसए को ओवरटेक कर लेगा। तो ऐसे में चाइना को काउंटर करने के लिए इंडिया को यूएसए सपोर्ट कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अल मोहिद अल हिंदी 23, ये जो है एक एक्सरसाइज था, यानी कि दो अलग-अलग कंट्री के बीच में एक्सरसाइज होते रहते हैं। तो आपको बताना है इंडिया ने किस कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज करा है, यूएई के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, कतर के साथ, ओमान के साथ। तो देखिए मैं ना आगे बढ़ूं उससे पहले आप लोगों के लिए एक छोटा सा काम दिए जाता हूं। देखना चाहता हूं कितने लोग सच में डेडिकेटेड होकर काम कर रहे हैं आने वाले एग्जाम को क्रैक करने की मनसा के साथ। यूएई का कैपिटल आप नीचे बताइएगा, साथ में करेंसी भी लिख दीजिएगा। सऊदी अरेबिया के करेंसी और कैपिटल सेम, कतर की बात भी कर लेते हैं और ओमान की भी। देखिए ये कंट्री बहुत अभी हाईलाइटेड है, तो ऐसे में इन कंट्री के करेंसी और कैपिटल को जरूर याद कर लें। अगर आप वहाँ के प्रेसिडेंट का नाम याद कर लेते हैं, एज ऑफ now अधिकतर कंट्री में प्रेसिडेंट को ही सबसे ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। इंडिया में प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान में भी प्राइम मिनिस्टर, बांग्लादेश में एक्चुअली एशिया में आपको जो है चाइना को छोड़कर लगभग हर देश में प्राइम मिनिस्टर को ज़्यादा पावरफुल माना जाता है, तो वो ज़रूर याद कर लीजिए। फिलहाल आप देख लीजिए हु हैज़ एक्वायर्ड, वो कौन सी कंपनी थी जिसने स्विट्जरलैंड के क्रेडिट स्विस बैंक को एक्वायर कर लिया है, उस ग्रुप का नाम आपको बताना है। देखिए ये बैंक जो है डूब रही थी क्रेडिट सुइस, तो देखिए इसको रेस्क्यू किया है यूबीएस ग्रुप ने। यूबीएस ग्रुप ने कहा कि भैया तुमसे कुछ ना हो रहा, हम संभाल लेते हैं तुम्हें, और 3.2 बिलियन जो है ना इन्होंने जो है 3.2 बिलियन लगाया ताकि क्रेडिट स्विस को जो है बचाया जा सके। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ, जिसका मैंने आपको मुख्यालय पूछा था, कमेंट करके नहीं बताया ना आपने, बता दो भाई, नीचे कमेंट कर लो आप। Delivered how many billion dollars of bail out packages to the financial crisis. देखिए श्रीलंका में आपको पता है कि यहाँ पे बहुत जो है प्रॉब्लम आ रही थी, बेल आउट पैकेज जो है इसे चाइना की ओर से लोन पे लोन दिए जा रहे थे, तो इससे बचने के लिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास जो है गया है। तो आईएमएफ ने कहा कि चलो ठीक है, कितने पैसे ये श्रीलंका को देने के लिए तैयार हो गया है आपको बताना है। 10 बिलियन, 20 बिलियन, 3 मिलियन यूएसडी की बात हो रही है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की जो डॉलर है उसकी बात हो रही है, 1 बिलियन। तो यहाँ से आप देख लो इसका आंसर 3 बिलियन डॉलर जो है ये देगा। और यहाँ से द ट्रिब्यून की ये जो खबर है वहाँ से आप देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Recently which country announce a 75 billion dollar plan for Indo Pacific. देखिए इंडो पैसिफिक को, ये जो इंडिया है यहाँ से आप देख पाओगे, इंडो पैसिफिक को जो है डेवलप करने के लिए कौन से देश ने ना 75 बिलियन डॉलर देने का प्रोग्राम बनाया है? अमेरिका ने, इंडिया ने, जापान ने या फिर चाइना ने? तो देखिए चाइना तो इंडो पैसिफिक टर्म को ही नहीं मानता, ये बोलता है ये एशिया पैसिफिक है, ये जो है इंडो पैसिफिक ना बोलकर एशिया पैसिफिक बोलता है। तो चाइना को आप पहले ही एलिमिनेट कर दो। बात रही इंडिया की, तो इंडिया इतना पैसे अभी लगाना नहीं चाहेगा, यूएसए और जापान में मामला फंसता है, लेकिन राइट आंसर इसका जापान होना चाहिए। देखिए एक्चुअली जापान बोला जाता है इसे, जापान नहीं जापान, हिंदी में जापान, इंग्लिश में जापान। तो Japan announces 75 billion new plan to, यहाँ से आप देख पाओगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। चाइना को काउंटर करने के लिए, देखिए चाइना को काउंटर करने के लिए जापान आगे आ रहा है, अमेरिका आगे आ रहा है, और भी कंट्रियां आगे आपको देखने को मिलेगी। फिलहाल आगे बढ़ेंगे। ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया एक अवार्ड है, आपको बताना है कि बायलैटरल टाइज को मजबूत करने के लिए कौन सी कंट्री ने ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया अवार्ड जो है भारत के एक बहुत ही ऊंचे व्यक्ति को दिया है, उनका नाम क्या है? गौतम अडानी, रतन टाटा, मुकेश अंबानी या नरेंद्र मोदी? अगर आप सोच रहे हो नरेंद्र मोदी जी को ये अवार्ड मिला है, बिल्कुल गलत। मुकेश अंबानी को मिला है, बिल्कुल गलत। गौतम अडानी को भी नहीं मिला है। रतन टाटा, जी हाँ, ऐसे एक शख्सियत जिनके बारे में जितना भी बोलो कम है, बहुत ही गजब की पर्सनैलिटी, इनके बारे में खोज कर आपको पढ़नी चाहिए। राइट आंसर क्या है? रतन टाटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको इसकी पार्ट टू चाहिए ना तो नीचे कमेंट करके मैंने बताया था, नीचे कमेंट कर लीजिए पार्ट टू, तो 50 क्वेश्चन अलग से मैं ले आऊँगा आपसे। अगला क्वेश्चन ये रहा, वर्ल्ड टीबी डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? हर साल ऑब्जर्व किया जाता है, आपको बताना है कि ये कब ऑब्जर्व किया जाता है, नाम बताना है आपको उस डेट का। 18 मार्च, 20 मार्च, 22 मार्च या 24 मार्च। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है यहाँ से आप देख पाओगे, वर्ल्ड टीबी डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है 24 मार्च को। कब सेलिब्रेट किया जाता है? 24 मार्च को। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी। डी के साथ आपको आगे बढ़ना था। फिलहाल आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
With which country has unified, देखिए यूपीआई की बात हो रही है, जो आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम करते हो ना, यूपीआई के माध्यम से आप कर पाते हो ये पेमेंट। तो ये कनेक्टिविटी इंडिया किस कंट्री के साथ जो है करने वाला है? क्रॉस बॉर्डर ये कनेक्टिविटी होने वाली है। अगर इंडिया के लोग वहाँ जाएंगे तो वहाँ से ये काम कर सकते हैं। जापान, मलेशिया, सिंगापुर या फिर कतर। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों आपको यहाँ से दिख जाएगा। इंडिया और सिंगापुर ने ये जो है दोनों देश के बीच में सारी बातें हो चुकी है और इंडिया और सिंगापुर ये इस मसले को यूपीआई को आगे बढ़ाएंगे। और भी चौदह पंद्रह कंट्री है जो कि इस मामले में बातचीत चल रही है और जल्द ही आपको न्यूज़ मिल जाएगा। Who has been elected as a first minister of Scotland. देखिए स्कॉटलैंड में ना फर्स्ट मिनिस्टर को ही प्राइम मिनिस्टर आप समझ लो, क्योंकि यहाँ पे जो है ब्रिटेन का दबदबा है। यहाँ पे जो है सबसे पावरफुल इंसान को फर्स्ट मिनिस्टर कहा जाता है। समझ ले, समझ ली बातें आपने। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है हमजा यूसुफ। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इंडियन ओरिजिन के लोग आगे बढ़ रहे हैं और ये पाकिस्तान ओरिजिन के हैं, और यहाँ से आप इनकी फ़ोटो भी देख पाओगे। ये स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर बन चुके हैं, इनकी फ़ोटो भी ऑफिस जाते हुए फोटो है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has recently join the global initiative. देखिए ग्लोबल इनिशिएटिव इन्होंने जो है लिया है the agriculture innovation mission for climate, यानी कि क्लाइमेट को बचाने के लिए एग्रीकल्चरल इनोवेशन किस कंट्री ने लिया है। यहाँ से देख लो पाकिस्तान, इजराइल, इंडिया या फिर मैक्सिको। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C India. क्या हो जाएगा? इंडिया। यहाँ से आप देख पाओगे यूएसए ने welcome किया है कि इंडिया जो है इस तरह के इनोवेटिव आइडिया को आगे लेकर जा रहा है। India recently signed a defence cooperation agreement, यानी कि हम लोगों ने जो है रक्षा के मामले में किस यूरोपियन कंट्री के साथ जो है एक डील साइन कर ली है? ब्रुसेल्स, सॉरी बेलारूस के साथ, रोमानिया के साथ, फिनलैंड के साथ, आइसलैंड के साथ। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है, देखिए बेलारूस के साथ तो हम लोग नहीं करने वाले हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा रोमानिया। हम लोग जो है अलग अलग यूरोपियन कंट्री के साथ भी टाई अप कर रहे हैं। बेलारूस देखिए एक्चुअली रसिया से बहुत इन्फ्लुएंस्ड है और फिलहाल अभी के लिए जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी रोमानिया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रिसेंटली तुर्की, देखिए इनका नाम बदल, टर्की का नाम बदलकर तुर्की रख दिया गया है। Recently Turkey approved the NATO membership of which country, किस कंट्री को इन्होंने अप्रूवल दे दी कि चलिए नाटो में शामिल हो जाइए। आगे बढ़े उससे पहले नाटो का फुल फॉर्म आपको बताना है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो भी आपको बताना है। देखिए नाटो में जितने भी सदस्य देश होते हैं ना, जैसे सपोज कर लो कि इंडिया को अगर इसमें शामिल होना हो तो इंडिया एप्लीकेशन डालेगा, तो जितने भी 31 मेंबर हैं अभी, अभी तो 32 हो गए हैं, तो ये 32 मेंबर सारे के सारे मेंबर एग्री होंगे तो ही नाटो की मेंबरशिप इंडिया को मिल पाएगी। खैर हम लोग नाटो को मानते नहीं और हम लोग शामिल होने वाले भी नहीं हैं। तो इसका आंसर देखिए फिनलैंड होना चाहिए, आपको यहाँ से मैं दिखा दूँ, फिनलैंड जो है अब ऑफिशियली जो है नाटो का मेंबर हो चला है। चलिए, और यूक्रेन और रसिया वॉर का मेन रीज़न यही नाटो था। यूक्रेन नाटो को ज्वाइन करना चाहता था, रसिया को उससे प्रॉब्लम थी कि भैया कैसे तुम ज्वाइन कर लोगे। चलिए आगे देख लेते हैं।
Which country recently held a referendum? Referendum का मतलब होता है कि उस देश के लोगों से पूछा जाता है भैया आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। भैया जेंडर बायस नहीं होगा, बहना से भी पूछा जाता है। तो देखिए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन जो है अप्रैल 2023 में यहाँ पे लगाया गया है। तो किस कंट्री में ये रेफरेंडम हुआ है? श्रीलंका में, उज्बेकिस्तान में, अफगानिस्तान में या फिर पाकिस्तान में? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे। ये देखिए उज्बेकिस्तान होल्ड रेफरेंडम, और यहाँ पे उन्होंने नए संविधान को लेकर जो है रेफरेंडम करा ली है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उज्बेकिस्तान के साथ आपको बढ़ना है। पेन पेपर पे इसे नोट डाउन जरूर करते जाना, काम में आपका आएगा। अगर आप हिंदी से पढ़ने वाले हो डोंट वरी, हिंदी में ही लिख डालो आप। Which country has become the thirty first member of NATO? Actually मैंने अभी आपको बत्तीस बता दिया था, ये थर्टी फर्स्ट मेंबर बना है नाटो का। तो अभी मैंने आपको बताया फिनलैंड बना हुआ है और हो सकता है कि आगे और भी कंट्री शामिल हो। तो फिलहाल as of now thirty two sorry thirty one member है और इसका राइट आंसर क्या है? फिनलैंड थर्टी फर्स्ट मेंबर बन गया है। Which Asian country has been elected to UN statistical commission for four year term? चार साल के लिए स्टैटिकल कमीशन का पार्ट एक्चुअली किसे बनाया गया है? उस कंट्री का नाम क्या है? इंडिया है, श्रीलंका है, चाइना है या बांग्लादेश है? उस एशियन कंट्री का नाम आपको बताना है। तो प्राउड फील कीजिए, इंडिया को यूएन स्टैटिकल कमीशन का जो है चुन लिया गया है फिलहाल एज ऑफ now. तो India is the right answer. याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। Which country conducted the military drill operation joint sword? देखिए स्वाड का नाम है, इन्होंने जो है ताइवान के जो है चारों तरफ से घेर लिया था और इन्होंने जो है एक ज्वाइंट ऑपरेशन मिलिट्री किया है। बताना है उस कंट्री का नाम। तो देखिए नॉर्थ कोरिया कर सकता है, यूएसए तो नहीं करेगा, जापान भी नहीं करेगा। तो राइट आंसर फिलहाल क्या है? चाइना। चाइना को बहुत तकलीफ हो रही है ताइवान से और चाइना की जो सेना है पीएलए, इन्होंने ही ये सारे काम किए हैं। कहाँ पे? ताइवान में। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, जी हाँ, विदेश मंत्री को एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर कहा जाता है, जो कि एस जयशंकर हैं। इन्होंने जो है युगांडा के अलावा कौन सी कंट्री को ये जो है विजिट करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है वो। तो इसका राइट आंसर देखिए मोजाम्बिक है। मोजाम्बिक को हम लोग युगांडा के बाद जो है एस जयशंकर के द्वारा विजिट किया जाएगा। हम दोनों के बीच में, इन दोनों देशों के बीच में कल्चरल टाई और भी जो अलग-अलग तरह की चीज़ें हैं, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन हो सकता है। India, Japan and France have launched a common platform for financial assistance to which country? देखिए इंडिया, जापान और फ्रांस जो है मिलकर फाइनेंशियल असिस्टेंट यानी कि पैसे देकर जो है इसकी सपोर्ट करने वाले हैं, श्रीलंका की, यूक्रेन की, भूटान की या अफगानिस्तान की। तो देखिए एज ऑफ now सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसे हो रही है पैसे की? जापान, इंडिया और फ्रांस मिलकर श्रीलंका को जो है क्रेडिट देंगे ताकि श्रीलंका अपने पैरों पे खड़ा हो सके और फिर ये इंश्योर करेंगे कि चाइना के पास ये ना जाए। यहाँ से देख लो सूडान न्यूज़ में है बहुत दिनों से, आपको बताना है सूडान की कैपिटल क्या है। मैंने आपको बताया था ना, जो भी कंट्री बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है जैसे कि यूक्रेन हो, रसिया हो, बेलारूस हो, तो आपको इन कंट्री के कैपिटल को, करेंसी को याद कर लेना है। फिलहाल सूडान की कैपिटल क्या है, तो देखिए हरारे जिम्बाब्वे की है, तो आप इसे एलिमिनेट कर सकते हो। केप टाउन तो साउथ अफ्रीका का पार्ट है। अब देखिए अंगोला इसका राइट आंसर होना चाहिए, let me sure. देखिए यहाँ से आप देख पाओगे, ये देखो खार्तूम, सॉरी I am sorry, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी खार्तूम, सी के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ब्रिक्स समिट 2023 में हुआ है, आपको बताना है कि ये ब्रिक्स जो है समिट होने वाला है, इसे कौन जो है होस्ट करने वाला है, कौन इसकी मेजबानी करेगा? साउथ अफ्रीका, इंडिया, चाइना या ब्राज़ील? तो इसका राइट आंसर इंडिया है। और इंडिया में जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए थे, है ना, और उनको थोड़ा कोल्ड शोल्डर दिया गया, यानी कि बहुत गर्मजोशी से उनका स्वागत नहीं किया गया, नमस्ते करके उनको बोल दिया गया। देखिए पुतिन अरेस्ट वारंट, देखिए ये इसका राइट आंसर क्या है फिलहाल ए है, यानी कि ए यानी कि साउथ अफ्रीका, सॉरी। इसके बाद इंडिया में होने वाला है 24 में। तो देखिए साउथ अफ्रीका में जब ब्रिक्स का समिट होगा ना, तो सब ये बोल रहे थे कि पुतिन को अरेस्ट कर लिया जाएगा, लेकिन साउथ अफ्रीका ने कह दिया भैया हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the currency used in Sudan? मैंने कहा ना सूडान के बारे में और भी जो पॉपुलर कंट्री हैं जो कि न्यूज़ में हैं, उनके कैपिटल को, उनके करेंसी को याद करना बहुत ज़रूरी है। तो रुपी तो होने से रहा, डॉलर, पाउंड या फ्रैंक, तो इसका राइट आंसर यहाँ से आप देख पाओगे सूडानियन पाउंड कहा जाता है इसे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Sudan की जो कैपिटल है वो है क्या है, अभी मैंने आपको बताया था, यहाँ से देख लो, वेट वेट, ये देखो खार्तूम है इसका कैपिटल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, यूएसएसआर के पहले चेयरपर्सन कौन थे? व्लादिमीर लेनिन, स्टालिन या फिर मिखाइल या फिर कोई नहीं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है आप यहाँ से देख पाओगे, the life of the first and last president of Soviet Union, और इनकी डेथ हो चुकी है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से देख लो आप इनकी इमेज को, ये the wire की एक आर्टिकल है जिसे आप पढ़ सकते हो। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, option C is the right answer. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अंडर कोप इंडिया 2023 कौन से स्टेट ने एयरफोर्स की इंडिया और अफ्रीका की पार्टनरशिप हुई थी, वो कहाँ पे हुई थी, आपको ये बताना है। वेस्ट बंगाल में हुई थी, उत्तराखंड में, लद्दाख में या फिर राजस्थान में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, COPE India 2023 US India joint air exercise ends with the, देखिए या ये देख लो बंगाल के कालीकुंडा में ये हुआ था। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ेंगे, आपको बताना है T E L E O S two ये लॉन्च किया गया है primary satellite P S L V के द्वारा, ये कौन से कंट्री को बिलोंग करता है, यूएई का, इजराइल, सिंगापुर या फिर बांग्लादेश। तो इसका राइट आंसर सिंगापुर होना चाहिए, फिर भी मैं देख लेता हूँ, वेट ए मिनट। देखो ये रहा सिंगापुर। देखो इसरो जो है ना, इसरो क्या कर रहा है अभी, अलग अलग कंट्री के सैटेलाइट को लॉन्च कर रहा है और पैसे बना रहा है ये। जी हाँ, हम लोग बहुत कम पैसे में जो है दूसरे कंट्री के सैटेलाइट को हम लोग लॉन्च कर रहे हैं, जिसके कारण हम लोग इसरो को बहुत सारा पैसा मिल रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has achieved thirty eight rank, आपको बताना है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में वर्ल्ड बैंक, देखिए लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस यानी कि एक सामान को दूसरे सामान तक ले जाने के लिए जो ट्रैकिंग होती है, जो समय पे कब पहुंचेगा और जो समय दिया गया है अगर उससे पहले पहुंचता है तो उसे अच्छी रेटिंग दी जाती है। तो आपको बताना है कि कौन सी कंट्री को 38 रैंक मिली है, चाइना को, इंडिया को, बांग्लादेश को या श्रीलंका को। तो इसका राइट आंसर देखिए क्या है, ऑप्शन बी, इंडिया ने 38 रैंक अचीव करी है और हम लोगों को बहुत आगे जाना है, यानी कि राइट आंसर क्या, क्या हो जाएगा, इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has announce the expulsion of over 20 German diplomats as, देखिए ये होगा और बहुत, देखो सीधी सीधी बात है ना, जियो पॉलिटिक्स में कोई किसी का दुश्मन नहीं है, कोई किसी का दोस्त नहीं है, कोई परमानेंट और टेम्परेरी वाली बात वहाँ होती नहीं है। तो देखिए 20 जर्मन डिप्लोमेट्स को इन्होंने अपने कंट्री से भगा दिया। इसका नाम क्या है, रसिया। और रसिया सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस जो है रस-, जर्मनी को ही बेच रहा था। तो देखिए जर्मनी में छटपटाहट आएगी और जर्मनी फिर से जो है रसिया के गोद में बैठेगा जाके। वो अभी नहीं हो रहा है बट होगा तो ज़रूर आज से 2-4 साल के बाद। तो फिलहाल रसिया के डिप्लोमेट्स को भगाया जर्मन ने, ऑस्ट्रेलिया अब जो रसिया है इसने फिर से वही काम दोहराया और जर्मनी के डिप्लोमेट्स को अपने यहाँ से भगा दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country launch the chat GPT rival Giga Chat AI chatbot? तो आपको बताना है चैट जीपीटी के खिलाफ जो है एक और चैट जीपीटी एआई चैटबॉट जो है किस कंट्री ने लॉन्च किया है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है, यूएसए है, नॉर्थ कोरिया, रसिया या इसराइल। तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, रसिया ने ये काम कर दिया है कि भैया ये देख लो, ये हम लोगों ने जो है गीगा चैट जो है ऑन कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। What is the name of the mission launched by the India to evacuate its citizen from Sudan? Sudan से इंडिया के स्टूडेंट को इवैक्यूएट यानी कि बाहर निकालने की प्रोसेस शुरू कर दी गई है। इस ऑपरेशन का नाम क्या है? ऑपरेशन अफ्रीका, एयरलिफ्ट, कावेरी या मोदी? तो राइट आंसर होगा कावेरी। कावेरी ऑपरेशन कावेरी के द्वारा जो है हम लोग इन जो भी हमारे देश में वहाँ फंसे हुए लोग हैं उनको निकालने की रवायत चल रही है। Which country will host the third in person Quad summit? यानी कि इन पर्सन की बात हो रही है, सारे लोग एक दूसरे के साथ बैठेंगे और इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, यूएसए या कोई नहीं। तो देखिए ये होने वाला था बट ये हो नहीं पाया है अब। जी हाँ, अमेरिका ने इसे जो है कॉल अप कर दिया है फिल-, फिलहाल के लिए। तो आपको आंसर बताना है इसका राइट आंसर क्या है, ऑस्ट्रेलिया है। जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया ही इसका राइट आंसर है। लेकिन फिलहाल पीएम मोदी ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे गए, भले क्वाड की सबमिट नहीं हो पाई, फिर भी इन्होंने जो है ऑस्ट्रेलिया पे जाकर थोड़ी सी जो है एकता दिखाने की कोशिश करी है। इंडिया ने चौदह मोबाइल ऐप को बैन कर दिया है, समझ पा रहे हो? आपको बताना है कि ये टेररिस्ट को इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहे थे, तो आपको बताना है कि किसे इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहे थे, पाकिस्तान को, चाइना को, नॉर्थ कोरिया को या ईरान को। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, यहाँ से आप देख पाओगे, एक्चुअली नहीं है आंसर बट कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। ये जो चौदह मोबाइल ऐप यूज बैन कर दिया गया है वो चाइना के ऐप थे। वो किन के ऐप थे? चाइना के ऐप थे। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
Who left Google to spread awareness about the rising threat of AI to society? किसने कहा कि एआई जो है ना जल्द ही इंसानों के लिए खतरा साबित होगा, ये आगे चलकर ऐसा हो सकता है। तो देखिए ये एआई के जनक थे, इन्होंने एआई के बारे में ही सबको बताया। देखिए एआई का गॉडफादर बताया गया है इनको। तो देखिए सोरेस ब्रेन सही आंसर होना चाहिए। ये देखो यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे, राइट आंसर ए है। और इन्होंने ही कहा कि भैया अब नहीं हो पाएगा और आगे जो है जितनी जितनी मशीन जो है ह्यूमन के लाइफ में इन्वॉल्व होगा और प्रॉब्लम आएगी। राइट आंसर ए होगा इसका। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Inflation is measured on the basis of, आपको बताना है इन्फ्लेशन को किससे मापा जाता है, किस इंडेक्स के द्वारा मापा जाता है। ये कमेंट सेक्शन में आपको बताना है, आपका क्या इसमें लग रहा है कि इनमें से कौन सा आंसर होगा, नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। Washington declaration is a bilateral agreement, आपको बताना है कि वाशिंगटन डिक्लेरेशन जो है किस किस कंट्री के बीच हुआ है, इंडिया, यूक्रेन, साउथ कोरिया या फिर ऑस्ट्रेलिया के बीच। तो यहाँ से आप देख पाओगे, वेट मैंने यहाँ से हटा दिया है, यहाँ से देख लो, किंग जोंग युंग, ये यहाँ पे यहाँ से देख पाओगे वाशिंगटन डिक्लेरेशन, यानी कि साउथ कोरिया की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? साउथ कोरिया की। राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन सी, साउथ कोरिया के साथ आपको जाना है। फिलहाल हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। डिंग लिरेन रिसेंटली जो है वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप बने हैं, ये किस कंट्री से आते हैं? आपको उस कंट्री का नाम बताना है, रसिया, साउथ कोरिया, चाइना या फिर जापान। तो यहाँ से आप इनकी फोटो देख पाओगे और यहाँ से देखो ये फोटो आपको दिख रही होगी, ये कंट्री का झंडा भी आपको दिख रहा है। अब आप समझ गए होंगे इसका राइट आंसर। नीचे इसका भी राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। On which day is World Press Freedom Day celebrated, यानी कि जो विश्व में पत्रकारिता के स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है, वर्ल्ड फ्रीडम डे मनाया जाता है प्रेस के लिए, वो कौन सा डे है? थर्ड मई, सेकेंड मई, फर्स्ट मई या सेवन्थ मई को। तो इसका भी आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। Forty ninth G seven summit in Japan will held in which historical city? कौन से शहर में जी सेवन की समिट की जाएगी? हिरोशिमा, क्योटो, टोक ये जो टोक्यो है या फिर उसका। तो इसका राइट आंसर कहाँ है? यहाँ देख लो, हिरोशिमा में ये किया जाएगा और इसकी बहुत ही अच्छी वेबसाइट इन्होंने बना रखी है। राइट आंसर फिलहाल क्या हो जाएगा? Hiroshima, A is the right answer. दो बम गिराए गए थे नागासाकी और हिरोशिमा पे, जिसका नाम क्या था आपको पता ही, लिटिल मैन और एक फैट मैन। छः और नौ अगस्त को ये गिराया गया था। Which country is not a member of the G seven? G seven का कौन मेंबर नहीं है? स्पेन, इटली, जर्मनी या फिर जापान। तो जापान में हो ही रहा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ से देख लो, Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, USA. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? Spain is the right answer. Spain जो है जी सेवन का पार्ट नहीं है। जो सबसे बड़ी इकोनॉमी है जी सेवन, उसमें वही लोगों का समूह है ये। How many money Foxconn interconnected technology has laid out for the Telangana electronic facility. देखिए तेलंगाना में ये फैसिलिटी लगाने वाले हैं, आपको बताना है कितने मिलियन डॉलर की ये जो है यहाँ पे सप्लाई करने वाले हैं? 40 मिलियन, साढ़े चार सौ मिलियन, पाँच सौ मिलियन या 3 बिलियन। तो इसका राइट आंसर कितना है? 500 मिलियन इंडिया फैक्ट्री में लगाने वाली है। कहाँ पे? तेलंगाना में। C is the right answer. Which country withdraw from Quad in 2008 taking it to the, देखिए किस कंट्री ने 2008 में जो है विड्रॉ कर लिया था क्वाड से, तो इसका राइट आंसर क्या है? यहाँ से आप देख पाओगे a mistake to have a walkout, Australian जो कि बाहर निकल गए थे, ऑस्ट्रेलिया ही इसका राइट आंसर होगा। लेकिन बाद में इन्होंने रिग्रेट किया कि भैया गलती हो गई, माफ़ी दे दो। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग माफ़ी देकर। PM Modi will Zelensky for the first time since Russia's invasion in which country? PM Modi Zelensky से मिलेंगे पहली बार जब ये रसिया यूक्रेन वॉर हुआ है उसके बाद। तो आपको बताना है कहाँ मिलने वाले हैं, यूएसए में, जापान में, ऑस्ट्रेलिया में या न्यूजीलैंड में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिरोशिमा जी सेवन की जब मीटिंग होगी। अब बोलोगे इंडिया तो जी सेवन का पार्ट नहीं है, तो देखिए इंडिया एक ऑब्जर्वर कंट्री है यहाँ पे। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जापान में ये दोनों मिलेंगे। Which planet has been declared to have the most satellite with the 145 moons? देखिए 145 मून है इसके और इसे जो है डिक्लेयर कर दिया गया सबसे ज़्यादा इसके पास क्या है, सैटेलाइट है। राइट आंसर इसका क्या होगा? यहाँ से आप देख पाओगे ऑप्शन डी सैटर्न, यानी कि डी के साथ आपको जाना है शनि, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, ग्रेट ग्रैंडफादर ट्री जो है वो किस कंट्री में है? इंडिया में, चाइना में, रसिया में, आई मीन यूएसए में या फिर चिले में। तो इसका राइट आंसर आप देख पाओगे चिले में ये जो पेड़ है और सबसे बड़ा ये जो है बहुत ही पुराना पेड़ है और ये सीक्रेट बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे छुपी हुई है। Which country has expressed its interest in joining India's UPI? मैंने कहा ना बहुत सारी कंट्री है जो कि यूपीआई को ज्वाइन करना चाहती है। मैंने सिंगापुर का एग्जांपल आपको पहले बताया था, यूएसए, चाइना या फिर जापान। तो यहाँ से आप देख पाओगे, ये देख लो नॉर्थ कोरिया तो ज्वाइन करने से रहा, यूएसए के पास अपनी है, जापान इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे और भी यूएई वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। जापान होस्ट करने वाला है 2024 में, जापान 2023 में जो है जी सेवन समिट को समिट होस्ट करने वाला है। 2024 में कौन सी कंट्री जो है इसे होस्ट करने वाली है? तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे ऑप्शन बी यानी कि इटली। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इटली में जो है अगला जी सेवन समिट 2024 में होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, व्लादिवोस्तोक पोर्ट जो कि बहुत न्यूज में था रिसेंटली, आपको बताना है ये किस कंट्री में है, यूक्रेन में है, रसिया में है, बेलारूस में है या फिर जापान में है। तो रशियन यानी कि रसिया में ये आपको दिख जाएगा, यानी कि राइट आंसर इसका क्या होगा, रसिया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। India USA military trade to touch, आपको बताना है कि इंडिया और यूएसए कितना व्यापार करने वाले हैं और इसकी जो धनराशि है वो कितने बिलियन को टच करने वाली है, 10, 25, 8 या 19। तो इसका भी आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which country has unveil a USD 17 billion dollar project, आपको बताना है वेस्ट एशिया में ये होने वाला है यूरोप से, तो आपको नाम बताना है उस कंट्री का, इंडिया, इराक, यूएसए या फिर इसराइल। तो इराक जो है 17 बिलियन ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट लिंक करने वाला है Asia to Europe. Right answer क्या हो जाएगा? Iraq, option B. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Which country successfully test launch the Kheibar new generation ballistic missile? किसने ये किया है? पाकिस्तान ने, अफगानिस्तान ने, सऊदी अरेबिया ने या फिर ईरान ने? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Iran, option D. आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं, इसके बाद अलग से एक और वीडियो अगर आपको चाहिए होगी तो पार्ट टू नीचे कमेंट कर दीजिएगा। Which country has recently announce a new law against L G B T Q? किस कंट्री ने कह दिया कि भैया तुम्हारे खिलाफ हम लोग कानून लाने वाले हैं, ये काम इस देश में नहीं चलेगा? यूक्रेन ने, इसराइल ने, युगांडा ने या फिर ब्राज़ील ने? तो युगांडा ने यहाँ पे एल जी बी टी क्यू के खिलाफ जो है प्रदर्शन किया और एक नया बिल ला दिया है। फिलहाल ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें, साझा करें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.